पुलिस अधीक्षक जिला छिंदवाड़ा बिछुआ क्षेत्र में घटित महिला की निर्मम हत्या का त्वरित खुलासा, दो आरोपी अभिरक्षा में दिनांक पाँच चार दो हज़ार तेईस के सुबह करीब नौ बजे सूचना प्राप्त हुई कि थाना बिछुआ क्षेत्र अंतर्गत गड़ेवानी से आमाझीरी रोड के किनारे जंगल की खेती के पार के पास से एक अज्ञात महिला उम्र करीब पैंतीस साल का शव शत विशत अवस्था में शव का घर पड़े होने से व सिर न मिलने से शव की पहचान नहीं हो पा रही है। सूचना पर तत्काल थाना प्रभारी बिछुआ चौकी प्रभारी खमार पानी व पुलिस टीम रवाना होकर मौके पर पहुंचकर जांच कार्रवाई प्रारंभ करने के साथ ही साथ वरिष्ठ अधिकारी गण को घटना से अवगत कराया। तत्पश्चात एफएसएल टीम के द्वारा घटनास्थल का निरीक्षण करने के उपरांत कार्रवाई की गई। प्रकरण की गंभीरता को देखते हुए पुलिस अधीक्षक छिंदवाड़ा श्री विनायक वर्मा घटनास्थल पहुंचकर निरीक्षण उपरांत अज्ञात महिला की शिनाख्ती व उसके सिर वाले हिस्से की तलाश पतासाजी हेतु एवं अन्य आवश्यक दिशा निर्देश दिए। इन्हीं निर्देशों के पालन में सर्वप्रथम मृतका की पहचान घटनास्थल पर उपलब्ध भौतिक साक्ष्य एवं परिजनों की उपस्थिति तथा बाह पर बने टैटू गुदना एवं स्थानीय कोटवार व ग्रामीण जन की मदद से मृतका ममता पिता सालिक राम पाटिल उम्र 28 साल निवासी सुरंगी थाना बिछुआ जिला छिंदवाड़ा के रूप में हुई। घटनास्थल से प्राप्त शव के हिस्से धड़ को जिला चिकित्सालय छिंदवाड़ा भेजकर विशेष दल के द्वारा शव परीक्षण भी कराया गया। किसी अज्ञात आरोपी द्वारा अज्ञात मृतका को गंभीर चोट कारित कर हत्या उपरांत साक्ष्य छुपाने की नीयत से सिर को धड़ से अलग कर धड़ को घटनास्थल पर फेंक देना पाए जाने से प्रार्थी सुरेंद्र पिता गोविंद चौधरी की रिपोर्ट पर से अपराध पंजीबद्ध किया गया। उक्त घटना की रिपोर्ट पर से थाना बिछुआ जिला छिंदवाड़ा में बयानवे दो हज़ार तेईस धारा तीन सौ दो दो सौ एक भादवी का प्रकरण अज्ञात आरोपी के विरुद्ध पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया। प्रकरण की सूचना मिलते ही पुलिस अधीक्षक छिंदवाड़ा श्री विनायक वर्मा के द्वारा घटना के कभी विनायक वर्मा के द्वारा घटना की गंभीरता को देखते हुए शीघ्र एवं प्रभावी कार्रवाई की गई। वहीं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक छिंदवाड़ा श्री संजीव उइके एवं अनुविभाग अधिकारी पुलिस चौरई श्री प्रीतम सिंह बालरे एवं थाना प्रभारी बिछुआ निरीक्षक पूर्वा चौरसिया व चौकी प्रभारी खमारप उनी पूनम उइके को तत्काल अनुसंधान कर अज्ञात अनुसंधान कर अज्ञात मृतका की पहचान व अज्ञात आरोपी की पतासाजी व घटना का करने की वजह की सत्यता का खुलासा एवं गिरफ्तारी हेतु महत्वपूर्ण आवश्यक दिशा निर्देश दिए। प्रकरण हेतु प्रकरण पूरी तरह से कत्ल का था। मौके पर अज्ञात आरोपी के संबंध में कुछ साक्ष्य प्राप्त हुए थे। थाना बिछुआ चौकी खमारपानी क्षेत्र में घटित निर्मम हत्या में प्रकाश में आते ही पुलिस टीम सक्रियता, तत्परता व तकनीकी संसाधनों एवं दिन रात की नई और की गई कड़ी मशक्कत के तत्परता व तकनीकी संसाधनों एवं दिन रात की की गई कड़ी मेहनत के परिणाम स्वरूप अशोक सराठे व अपचा बालक को अलग अलग स्थानों से अभिरक्षा में लिया गया। अनुसंधान टीम द्वारा मुखबिर तंत्र सक्रिय कर साक्ष्य संकलित किए गए एवं लगातार पूछताछ करने पर वह सूत्रीय सूत्र मिलने पर प्रकरण के आरोपियों को अभिरक्षा में लेकर तथा सघन पूछताछ करने पर उनके द्वारा उक्त हत्या करना तथा साक्ष्य छुपाने की नीयत से शव को शत विशत करना स्वीकार किया गया। साक्ष्यों के आधार पर तथा अनुसंधान के क्रम में यह ज्ञात हुआ कि मृतका ममता पाटिल मजदूरी करती थी। विगत आठ वर्ष पूर्व उसकी शादी देवेंद्र पाटिल से होने के उपरांत पति को छोड़कर मायके में रह रही थी। मायके में रहने के दौरान विगत दो वर्ष पूर्व मुख्य आरोपी अशोक सराठे से मजदूर मजदूरी कार्य के दौरान जान पहचान हो जाने से दोनों के मध्य नजदीकी संबंध स्थापित हो गए थे। घटना के तीन माह पूर्व मृतका ने मुख्य आरोपी से शादी करने के लिए दबाव बनाया, किंतु मुख्य आरोपी मृतका से उसके स्वभाव के कारण शादी नहीं करना चाहता था। इसी कारण उसके उसको मार डालने की योजना बनाई। योजना के अनुसार नाबालिग आरोपी को मुख्य आरोपी अशोक सराठे द्वारा कुछ प्रलोभन देकर मृतका ममता पाटिल को मार डालने की योजना के बारे में अवगत कराने के बाद अपने साथ मिला लिया। क्रम में दिनांक तीन चार दो हज़ार तेईस को मृतका को मुख्य आरोपी अशोक सराठे द्वारा घटनास्थल गड़ेवानी खमारपानी तत्पश्चात योजना के पास ले जाकर सर्वप्रथम संबंध बनाए। तत्पश्चात घटनास्थल पर ही दोनों आरोपी गणों द्वारा मृतका का गला काट कर हत्या कर दी। कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए साक्ष्य छुपाने की नीयत से एक शव की पहचान न हो पाए, इस आशय से आरोपी व अपचारी बालक द्वारा दिनांक तीन चार दो हज़ार तेईस की रात्रि में मृतका के सर और धड़ को अलग कर सिर को घटनास्थल से कुछ किलोमीटर की दूरी पर खमारपानी कन्हर गांव मार्ग पर पुलिस के नीचे फेंक दिया। अगले दिन खमारपानी कन्हर गांव मार्ग पर पुलिया के नीचे फेंक दिया। अगले दिन चुपचाप एक कार्यक्रम में चले गए। वहीं बता दें कि आपको प्रारंभ में आरोपी द्वारा पुलिस को गुमराह करने के लिए अलग अलग भ्रामक जानकारी भी देने की कोशिश की, किंतु सघन पूछताछ व विवेचना के दौरान पुलिस को उक्त अंधी हत्या के मामले में आरोपी को अभिरक्षा में लेने की सफलता प्राप्त हुई। चंचलेश इंदौरकर की रिपोर्ट।
आवश्यक है क्योंकि ये आपके बीच में रहे हैं।
सर कल खमारपानी क्षेत्र में जो निर्मम घटना का हत्या का मामला सामने आया उस संबंध में बताएँ आप।
दिनांक पाँच अप्रैल को खमारपानी थाना क्षेत्र चौकी क्षेत्र में एक महिला का शव प्राप्त हुआ था और ये साफ था जो साक्ष्य प्राप्त हुए थे कि ये हत्या का मामला था और यह बिछुआ पुलिस के लिए, छिंदवाड़ा के लिए एक चुनौती का मामला था। इसकी पहचान करने के हेतु तुरंत एक टीम बनाई गई जिसमें एस डी वालवे साहब, पीआई पूर्वा चौरसिया और सब इंस्पेक्टर पूनम उइके शामिल थे। इसके प्रयासों से महिला की पहचान हुई। महिला एक अट्ठाईस साल की महिला थी जो स्थानीय गाँव से निवासरत थी। इसके बाद जब हमने और विवेचना की और एक एक कड़ी को जोड़ा तो यह बात सामने आई कि इसके संबंध एक 19 वर्ष के अशोक सराठे नाम के व्यक्ति से बने हुए थे। ये लोग थोड़े समय के लिए लिव इन रिलेशनशिप में भी थे और महिला गर्भवती होने के कारण उस पर शादी होने का दबाव डाल रही थी। इस बात से कहीं ना कहीं परेशान होकर उसने इसकी जीवन लीला समाप्त करने का फैसला लिया और अपने एक नाबालिग रिश्तेदार के साथ मिलकर इन्होंने इस तरह से प्लानिंग की कि तीन तारीख की रात को इसको शादी में शामिल करने के बहाने अपने गांव से दूर ले गए। रोड से उतारकर इन्होंने दारू पीने के बहाने से इसको लुभाया, फिर चाकू से वार करके इसकी हत्या की गई। उसके बाद साक्ष्य छुपाने के उद्देश्य से इसको सर के धड़ से अलग किया गया और घटनास्थल से लगभग पाँच किलोमीटर दूर इसको छुपाया गया। पुलिस टीम की आ, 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 मदद की विवेचना से और कड़ी मेहनत से मात्र अड़तालीस घंटे में ही यह ब्लाइंड मर्डर ट्रेस कर लिया गया है। हमारा उद्देश्य रहेगा कि पुलिस टीम को एडीजी जोन जबलपुर श्री उमेश जोगा साहब के माध्यम से तीस हज़ार रुपये के नाम से पुरस्कृत किया जाए। साथ ही साथ ये निर्मम हत्या जो की गई है इसको चिन्हित अपराध घोषित करने का हमने संकल्प किया है। साथ ही साथ हम निवेदन करेंगे माननीय न्यायालय से कि शीघ्र अतिशीघ्र इसको फास्ट ट्रैक माध्यम से इसमें सुनवाई की जाए और मैक्सिमम पॉसिबल सज़ा जो आरोपी दिला सकती है वो दिलाई जाए। धन्यवाद।
Thank you thank you.